हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका हमारे चैनल थ्योरी ऑफ Abrogation में। मैं हूं Sidhi और आज की इस वीडियो में मैं आपसे बात करने वाली हूं इंडियन लेबर लॉ के कुछ मेजर एक्ट्स के बारे में। अपनी पहली लेबर लॉ की वीडियोस में मैंने ऐसे कुछ एक्ट्स का नाम तो लिया था, बट आज की वीडियो में मैं आपको उन मेजर एक्ट्स का ब्रीफ इंट्रोडक्शन देने वाली हूँ। तो आइए स्टार्ट करते हैं वीडियो के साथ। वीडियो स्टार्ट करने से पहले आप लोगों के लिए एक बहुत ही अहम जानकारी। अगर आप भी हैं एक जुडिशियल एस्पायरेंट और करना चाहते हैं घर बैठे-बैठे जुडिशरी की तैयारी, तो बिल्कुल मत सोचिए और अभी कांटेक्ट कीजिए स्क्रीन पे दिए हुए नंबर पे। स्क्रीन पे जो नंबर दिया गया है double eight four zero nine six one three two four, इस नंबर पे आपको व्हाट्सएप के थ्रू कनेक्ट करना है। व्हाट्सएप के थ्रू कनेक्ट करने के बाद आप जान पाएंगे हमारा मेंबरशिप प्लान और कर पाएंगे घर बैठे-बैठे जुडिशरी की तैयारी। आइए स्टार्ट करते हैं वीडियो के साथ। सबसे पहले मैं आपको बता देती हूँ कि मैं कौन-कौन से एक्ट के बारे में आपको आज की वीडियो में बताने वाली हूँ। तो सबसे पहले मैं आपसे बात करूँगी द इंडस्ट्रियल disputes एक्ट 1947 के बारे में। उसके बाद मैं आपको बताऊंगी द trade unions एक्ट 1926 के बारे में। उसके बाद हम बात करेंगे द मिनिमम वेजेस एक्ट 1948 के बारे में। The next one is the payment of wages act 1936। उसके बाद the employees compensation act 1923 and the last but not the least the maternity benefit act 1961। इन सभी एक्ट्स के बारे में मैं आज की इस वीडियो में आपको ब्रीफ इंट्रोडक्शन देने वाली हूँ। अब आइए स्टार्ट करते हैं हमारे पहले एक्ट से। पहला एक्ट है हमारा द इंडस्ट्रियल disputes एक्ट 1947 का। किसी भी अधिनियम को, किसी भी एक्ट को अगर हम पढ़ना चाहते हैं तो सबसे पहले हमारे लिए ये जानना ज़रूरी है कि वो एक्ट किस दिन फोर्स में आया था। तो डेट हमारे लिए बहुत ज़रूरी है। फर्स्ट अप्रैल 1947 को इंडस्ट्रियल disputes एक्ट फोर्स में आया था। अब जैसा कि इसका नाम हमें सजेस्ट कर रहा है डिस्प्यूट, इसके लिए थोड़ा इंट्रोडक्शन मैंने आपको लास्ट वीडियो में भी दिया था। डिस्प्यूट इंडस्ट्री है, कोई एम्प्लॉयमेंट वाली जगह है, तो जब वहाँ पर कुछ लोग इकट्ठे मिलकर काम कर रहे हैं तो वहाँ पे लड़ाई झगड़ा होना, कोई डिस्प्यूट अराइज होना लाजमी है। ऐसा हो सकता है कि वहाँ पर एम्प्लॉयर के और एम्प्लॉय के बीच में कोई झगड़ा हो जाए, ऐसा भी हो सकता है कि दो एम्प्लॉयज़ के बीच में ही झगड़ा हो जाए। तो इस तरीके की सिचुएशंस को संभालने के लिए इंडस्ट्रियल disputes एक्ट का इंट्रोडक्शन किया गया था। बेसिकली इसका मेजर ऑब्जेक्टिव यही था कि कोई ऐसा प्रोविज़न तैयार किया जाए जिसमें इंडस्ट्रियल disputes अगर होते हैं तो ऐसे मामलों को सेटल कैसे करना है, ऐसे मामलों के लिए इन्वेस्टिगेट कैसे करना है, जांच पड़ताल कैसे करनी है, और फिर जो भी हो इंडस्ट्रियल disputes का अगर एक्ट हम बना रहे हैं तो उससे कहीं ना कहीं हम एम्प्लॉयर्स का जो रिलेशन है वर्कमैन के साथ, एम्प्लॉयज़ के साथ, उसको हम इम्प्रूव करना चाहते हैं, उसको रेगुलेट करना चाहते हैं। तो इस तरीके से इंडस्ट्रियल disputes एक्ट लागू किया गया और इसमें जो भी मेजर डिपार्टमेंट हमने चूज़ किया उसका काम यही था कि वो जो वर्कमैन हैं, जो एम्प्लॉयर्स हैं, उनके लिए रूल सेटअप कर दें। ये ध्यान रखा जाए कि कोई भी चीज़ इलीगल तरीके से ना हो, जैसे कि स्ट्राइक हो रही है या लॉकआउट हो रहा है तो कोई भी चीज़ इलीगल तरीके से ना हो, और दोनों की रजामंदी के साथ अगर कोई डिस्प्यूट है तो दोनों की रजामंदी के साथ रिलीफ प्रोवाइड कर दिया जाए। तो ये डिसाइड किया गया इंडस्ट्रियल disputes एक्ट में और ये था इसका मेजर ऑब्जेक्टिव। अब बात करते हैं हम अपने नेक्स्ट एक्ट के बारे में, जो है द trade union act 1926। अब अगर हम बात कर रहे हैं ट्रेड यूनियन एक्ट की, तो सबसे पहले हम ये जान लेते हैं कि ये आया था फर्स्ट जून 1927 को। और इसी के साथ ये बात जाननी बहुत ज़्यादा ज़रूरी है कि भाई ट्रेड यूनियन का मतलब क्या होता है। ट्रेड यूनियन का मतलब होता है, ट्रेड मतलब कारोबार करते वक्त टेम्परेरी तरीके से बनाया जाए या फिर परमानेंटली बनाया जाए, बट वर्कमैन और वर्कमैन मतलब जो वहाँ पे काम कर रहे हैं उनके रिलेशंस को रेगुलेट करने के लिए, या फिर एम्प्लॉयर्स और एम्प्लॉयज़ के रिलेशंस को रेगुलेट करने के लिए जब कोई ग्रुप बना दिया जाता है तो उसे बोलते हैं ट्रेड यूनियन। ये ग्रुप आपस में ही ये लोग बनाते हैं, जैसे कि एम्प्लॉयर्स हैं वो ही आपस में अपना ग्रुप बना लेंगे, या एम्प्लॉयर्स और एम्प्लॉयज़ बनाएँगे, या फिर जो वर्कमैन हैं, जो काम करने वाले लोग हैं, वो अपना आपस में ग्रुप बनाएँगे। तो ग्रुप बनाने का उनका मेजर मकसद यही होता है कि हम अपने रिलेशंस को अच्छे से बना के रखें और इन फ्यूचर वो ये चाहते हैं कि हमारी जो ये फेडरेशन है, मतलब हमारा जो ये ग्रुप है, ये जो हमने कॉम्बिनेशन अपना तैयार किया है, इन फ्यूचर वो ये सोचते हैं कि मान लो कोई दिक्कत आ जाती है, हमें कोई किसी बात पे अपना स्टैंड लेना पड़ता है, तो हम अकेले ना हो, हमारे साथ और भी लोग हों। इस पर्पस को देखते हुए ट्रेड यूनियन तैयार की जाती है। अब जो ट्रेड यूनियन एक्ट लागू किया गया था, इसका मेजर मोटिव यही था कि वर्कर्स को प्रोटेक्शन दे दी जाए थोड़ी सी, उनके साथ किसी भी तरीके से अनफेयर लेबर प्रैक्टिस ना हो, उनको एक कवर कर दिया जाए, उनको हम एक ब्लैंकेट प्रोवाइड कर दें, एक आउटर लेयर दे दें कि हाँ भाई हम आपके साथ हैं, आपके आपके साथ किसी तरीके की कोई अनफेयर प्रैक्टिस नहीं होगी। कोई भी जो एम्प्लॉयर है जब वो आपको काम पे रख रहा है तो वो काम पे रखने के पीछे उसका कोई भी गलत मोटिव नहीं रहेगा। इसीलिए ट्रेड यूनियंस एक्ट 1926 को बहुत ज़्यादा बढ़ावा दिया गया था। साथ ही साथ ये देखा गया कि इंडिया में ट्रेडिंग जो है वो काफ़ी ज़्यादा इंक्रीज़ हो रही थी। जब बहुत ज़्यादा ट्रेडिंग बढ़ रही थी तो ये काफ़ी ज़्यादा ज़रूरी था, क्योंकि इतनी ट्रेडिंग है, इतने सारे काम करने वाले लोग हैं, तो एक अकेला इंसान अपनी बात को आगे रख नहीं पाएगा और उसकी बात एक अकेले इंसान की बात पे कोई ज़्यादा फ़र्क पड़ेगा भी नहीं। तो इसीलिए जब ट्रेड यूनियन होती है तो एक पूरी यूनियन जब कोई भी चीज़ आगे लाती है तो उस चीज़ के ऊपर जल्दी से जल्दी एक्शन लिया जाता है। अब चाहे वो सारे के सारे वर्कर्स मिलकर के मान लो कंडीशन की बात कर रहे हैं कि हम जिस जगह काम करते हैं वहाँ की कंडीशन को इम्प्रूव किया जाए, या फिर वो बात करते हैं कि भाई हमारी सेफ्टी के लिए, हमारी वेलफेयर के लिए कोई नए आप नियम निकालिए। तो जब वर्कर्स अपने इस बेनिफिट के लिए बात कर रहे हैं तो अगर एक ही वर्कर बात करेगा तो फ़र्क पड़ेगा कम, पर अगर सारे वर्कर्स इकट्ठे मिल करके एक यूनियन बनाकर सामने आएँगे तो उनको उनके अधिकार जल्दी मिल पाएँगे। इसी चीज़ को ध्यान में रखते हुए trade unions act 1926 को लागू किया गया। The minimum wages act 1948। अब यहाँ पे हमें नाम से ये चीज़ समझ में आ रही है कि यहाँ पे जो भी बात की जा रही है वो एक मिनिमम तरीके से की जा रही है। सबसे पहले मैं आपको बता दूँ कि ये जो एक्ट लागू हुआ ये 15 मार्च 1948 को लागू हुआ। वेजेस का मतलब होता है, ये वेजेस को हम आम भाषा में अगर बोलें तो हम इसे कहेंगे प्राइस ऑफ लेबर। जो इंसान काम कर रहा है जब उसे उसकी मेहनत के पैसे दिए जाते हैं तो उसे हम वेजेस बोलते हैं। आम भाषा में रोज़मर्रा की ज़िंदगी में दिहाड़ी भी बोलते हैं। तो वेजेस दी जाती हैं वर्कर्स को जो वो काम करते हैं। पर जब मिनिमम वेजेस एक्ट निकाला हमारी सरकार ने तो उनका मेजर मकसद यहाँ पर यही था कि अगर कोई भी इंसान काम कर रहा है, चाहे वो स्किल्ड वर्कर है चाहे वो अनस्किल्ड वर्कर है, पर उसे कम से कम मिनिमम वेज तो पे की जानी चाहिए। मिनिमम वेज से यहाँ पर हमारी सरकार का मतलब ये था, भाई ऐसी तनख्वाह तो कोई भी मालिक नहीं देगा कि भाई उसका जो नौकर है वो बहुत ज़्यादा रईस बन जाए, वो आलीशान बंगला ले ले। ऐसी तनख्वाह तो कोई भी मालिक नहीं देगा, वो उतनी ही तनख्वाह देगा जो उसका नौकर काम कर रहा होगा, जो उसके पास जो वर्कर काम कर रहा है, जो एम्प्लॉई है, चाहे वो स्किल्ड है चाहे अनस्किल्ड है, वो जिस तरीके का काम करेगा उसे उसी तरीके के पैसे दिए जाएँगे। पर यहाँ पे इस एक्ट में बात की गई तीन तरीके की वेजेस की। अब तीन तरीके की वेजेस में सबसे पहली वेज के बारे में इन्होंने बात करी जो थी मिनिमम वेज, कि भाई मिनिमम वेज दी जानी चाहिए। अब मिनिमम वेज का क्या मतलब है कि अगर आप किसी इंसान को पैसे दे रहे हैं तो एटलीस्ट इतने पैसे तो दीजिए कि वो अपना जो एक रोज़मर्रा का उसका जीवन का जो खर्चा है, जो एक हमें आम एक सबसिस्टेंस जीने की जो ज़रूरत है, रोटी कपड़ा मकान, वो इतना गुजारा कर सके, ऐसी तनख्वाह आप उसे दीजिए। तो ये सबसे पहले बोला गया मिनिमम वेज में। उसके बाद बात की गई फेयर वेज की। फेयर वेज में ये बोला गया कि देखो आप जो भी दे रहे हो तनख्वाह वो ऐसी ना हो, नाजायज़ तनख्वाह मत दो, आप कुछ भी दे रहे हो पैसे तो कम से कम वो फेयर दो। अब हम किसी से काम करवा रहे हैं, हम उससे काम बहुत सारा करवा लें और उसको बहुत कम पैसे दें, तो वो चीज़ हमारी सरकार ने उस पर रोक लगाई कि आप जो भी तनख्वाह देंगे, जो भी वेज आप देंगे, वो वेज ऐसी होनी चाहिए कि आप वर्कर के काम को भी देखें, वर्कर ने जो समय लगाया है उस समय को भी देखें और कहीं ना कहीं उस वर्कर की फाइनेंशियल पोजीशन भी देखें और उसको देखते हुए ही आप उसकी तनख्वाह डिसाइड करें और तभी दें।
इसी के साथ साथ जो लास्ट इन्होंने वेज की बात करी यहाँ पे, वो थी लिविंग वेज। अब लिविंग वेज से इनका मतलब ये था कि कोई भी इंसान जब काम कर रहा है और अगर वो एक मेल है, आपके पास वो काम कर रहा है, तो वो एक only earner, only bread earner होता है, मतलब वो ही एक कमाई कर रहा है अपने घर चलाने के लिए। तो लिविंग वेज आप कम से कम उसे इतनी दीजिए कि वो अपना और अपने घर का जो उसकी फैमिली है, जो उसकी सोशल नीड्स हैं, वो उनका गुजारा कर सकें और वो एक प्रॉपर सोसाइटी में तरीके से रह सकें। ये बात करी हमारी सरकार ने मिनिमम वेजेस एक्ट 1948 में। अब इसके बाद बात करते हैं नेक्स्ट इंपॉर्टेंट एक्ट की। ये जो नेक्स्ट एक्ट है ये बात करता है पेमेंट ऑफ वेजेस एक्ट। ये एक्ट आया 23 अप्रैल 1936 को। अब देखिए वेजेस के बारे में तो हमने बात कर ली, पर अगर उन वेजेस को पे ही ना किया जाए तो क्या करेंगे? ये सोचते हुए हमारी सरकार लेके आई थी पेमेंट ऑफ वेजेस एक्ट 1936। ये एक्ट ये कहता है कि भाई अगर वेजेस डिसाइड हुई हुई हैं तो कम से कम ये तो देखो कि जो भी मालिक है वो अपने एम्प्लॉय को तनख्वाह दे भी रहा है या नहीं। क्योंकि पहले क्या होता था, बात 1936 की हो रही है, उस समय क्या होता था कि जो एम्प्लॉयर्स होते थे वो अपनी मर्जी के मालिक थे। अगर किसी को काम पे रख रहे हैं उसे कभी भी निकाल सकते थे। काम पे रखने के बाद उसे कितने पैसे देंगे ये उनकी मर्जी पे डिपेंड करता था। हो सकता था बिना पैसे दिए भी काम से निकाल दें। तो इस तरीके से बहुत सारी माल प्रैक्टिसेस की जाती थी जिसके शिकार होते थे बेचारे गरीब वर्कर्स। तो इसीलिए ये ध्यान में रखते हुए पेमेंट ऑफ वेजेस एक्ट को लाया गया था। ये पर्पस था कि भाई जो भी एम्प्लॉयज़ हैं उन्हें सेव किया जाए, उनको इस एक्ट में ये राइट दिया जाए कि आप अगर किसी के पास काम कर रहे हैं तो आपको प्रॉपर उसके पैसे दिए जाएंगे। किसी भी तरीके की इलीगल डिडक्शन, मतलब जो चीज़ जायज़ नहीं है उसके पैसे आपके नहीं काटे जाएंगे। किसी भी तरीके का डिले आपको जो अनजस्टिफाइड है, भाई अगर जस्टिफाइड है, एम्प्लॉयर के साथ कोई दिक्कत हो गई है तो वो पैसे देने में लेट हो रहा है तो वो समझना पड़ेगा, पर अगर अनजस्टिफाइड डिले है तो वो नहीं माना जाएगा, एम्प्लॉय को उसे पैसे देने ही होंगे। और जितना भी क्लेम, जितने भी पैसे उसके बनते हैं वो पैसे पेमेंट ऑफ वेजेस एक्ट ने कहा कि हर एम्प्लॉयर को एम्प्लॉय को देने ही होंगे। इस मकसद से, इस ऑब्जेक्टिव के साथ लाया गया ये एक्ट। अब इसके बाद नेक्स्ट इंपॉर्टेंट एक्ट है एम्प्लॉइज कॉम्पनसेशन एक्ट 1923। कॉम्पनसेशन की ज़रूरत हमें पड़ी फर्स्ट जुलाई 1924 से। एम्प्लॉइज कॉम्पनसेशन एक्ट आया फर्स्ट जुलाई 1924 से। अब यहाँ पे ऐसा क्या हुआ जो हमें कॉम्पनसेशन की ज़रूरत पड़ गई? इसका मतलब ये है कि मानिए हमारी इंडस्ट्री बहुत बढ़ रही थी उस टाइम पर। इंडस्ट्री इतना ज़्यादा काम कर रही थी धीरे धीरे टेक्नोलॉजी बढ़ रही थी, काफ़ी हैवी मशीनरी यूज़ होने लगी थी, इलेक्ट्रिसिटी का बहुत काम होने लगा था। अब ऐसे में जब मशीन्स इतनी यूज़ होंगी, इलेक्ट्रिसिटी का काम है सारा, तो छोटे छोटे एक्सीडेंट्स से शुरुआत हुई और वो एक्सीडेंट्स कभी कभी बड़ा रूप लेने लगे। तो जब इस तरीके से होने लगा कि भाई इतने एक्सीडेंट्स होने लगे और उसमें कहीं ना कहीं जो वर्कमैन थे उनको नुकसान होने लगा। कभी कभी जो वर्कर्स काम कर रहे होते थे उनकी जान को खतरा होता था। रेनी सीज़न में काम कर रहे हैं, बिजली का काम कर रहे हैं, तो उनकी जान को खतरा होता था। और काफ़ी बार ऐसा हुआ कि भाई एम्प्लॉयर ने अपने वर्कर्स को रिस्क में डाला अपनी नेग्लिजेंस की वजह से और वर्कर को इंजरी फेस करनी पड़ी। इंजरी का रिजल्ट कुछ भी हो सकता था, उसकी डेथ भी हुई। तो जब ये केसेस सामने आने लगे तो एक प्रोसीजर सोचा गया कि भाई ये तो ऐसे नहीं होना कि कोई इंसान कहीं पे काम कर रहा है और उसको इतना भारी पड़ जाए वो काम कि उसकी जान चली जाए। तो ये देखते हुए कि मालिक की कहीं पर भी नेग्लिजेंस नहीं होनी चाहिए, ये एक्ट लाया गया जिसमें ये बोला गया कि एक एम्प्लॉयर जब अपने एम्प्लॉयज़ से एक जगह पर काम करवा रहा है तो वो उसकी जिम्मेदारी है। एम्प्लॉयर को ध्यान रखना है कि किसी भी तरीके की कोई फिज़िकल डिसेबिलिटी या कोई बीमारी मेरे एम्प्लॉयज़ को यहाँ पर काम करते वक्त नहीं होनी चाहिए। स्पेशली अगर वो एम्प्लॉयमेंट कोई हैजार्डस एम्प्लॉयमेंट है तो, अगर आपकी ग्लास मेकिंग फैक्ट्री है, पटाखों की आपकी फैक्ट्री है, माइनिंग वर्क आप करवा रहे हैं, उस समय में तो एम्प्लॉयर्स को बहुत सावधान रहना है कि किसी भी तरीके का जो एक होता है ना एज्यूम्ड रिस्क, जो हम मान सकते हैं कि हाँ इस तरीके का खतरा हो सकता है, वो अपने दिमाग में एम्प्लॉयर को लेकर चलना है और ध्यान रखना है कि उसके पास काम करने वाले किसी भी एम्प्लॉय के साथ ऐसी कोई दुर्घटना ना हो। और इन केस अगर हो जाती है, भाई एम्प्लॉय काम करते वक्त उसकी डेथ हो गई या एक्सीडेंट में वो कुछ डिसेबिलिटी उसको हो गई, फिजिकल डिसेबिलिटी हो गई, तो कितना नुकसान हुआ है। और अगर मान लीजिए डेथ हो गई है तो उसके बाद ये देखा जाएगा कि जिस इंसान की डेथ हुई है वो अपने पीछे अपने परिवार में किस किस को छोड़कर गया। मान लीजिए कि उसकी एक ही वाइफ है जो पढ़ी लिखी नहीं है और वो कुछ नहीं कर सकती है अब लाइफ में, या वो पढ़ी लिखी भी नहीं है और बच्चे भी हैं, बूढ़े माँ बाप भी हैं, ये देखा जाएगा कि उसके पीछे निर्भर कौन कौन लोग थे, डिपेंडेंट कौन कौन थे। ये देखने के बाद कितना कॉम्पनसेशन एम्प्लॉयर को देना होगा ये डिसाइड किया जाएगा। एम्प्लॉयर को ये फिर बनता है कि वो उसको, उसकी फैमिली को इंश्योर करने के लिए उन्हें कुछ पैसे देगा या मंथली बांधा जाएगा, जितना भी होगा वो एम्प्लॉयर को देना होगा, क्योंकि उसकी वजह से, उसकी नेग्लिजेंसी की वजह से उसके पास काम करते वक्त किसी एम्प्लॉय को कोई बीमारी हो गई है या वो मतलब बीमारी ठीक ही नहीं हो सकती है, या अगर ठीक हो सकती है तो उसका इलाज कराना पड़ेगा। इस तरीके की चीज़ों को ध्यान में रखते हुए लाया गया एम्प्लॉयज़ कॉम्पनसेशन एक्ट। अब बात करते हैं नेक्स्ट इंपॉर्टेंट एक्ट की।
The maternity benefit act. Maternity benefit act जो है वो लेडीज़ के लिए लाया गया, क्योंकि जो मैटरनिटी वर्ड है वो सीधा सीधा औरतों से रिलेटेड है। ट्वेल्थ दिसंबर 1961 में लाया गया। मातृत्व, माता जो बनने वाली है औरत, जो माँ बनने वाली होती है, उसके फेवर में मैटरनिटी बेनिफिट एक्ट लाया गया। मैटरनिटी बेनिफिट्स का मतलब होता है कि जब एक लेडी कंसीव करती है, प्रेग्नेंट होती है, तो उससे पहले का कुछ समय और जब वो डिलीवर कर देती है चाइल्ड को, डिलीवरी हो जाती है, उसके बाद का जो समय होता है, तो ऑब्वियसली वो औरत काम करने की क्षमता में नहीं रहती है कि वो अपनी एम्प्लॉयमेंट वाली जगह पर आकर काम नहीं कर सकती है। अब ऐसे में अगर उस औरत को काम से निकाल दिया जाए तो वो तो एक हो गई ना कि उसके पेट पे लात मारने वाली बात है कि एक तो वो एक अपनी ज़िंदगी की इतनी बड़ी रिस्पॉन्सिबिलिटी को निभा रही है और उसमें अगर सोसाइटी उसकी ज़रा भी मदद ना करें तो वो चीज़ गलत होगी। तो यहाँ पर इस एक्ट में ये बोला गया कि भाई जो एम्प्लॉयर है उसे रियलाइज़ करना होगा, उसे समझना होगा कि जो औरत है वो फिजिकली डिफ़िकल्टी फेस करेगी अगर वो ऐसी सिचुएशन में काम करने आती है तो, और अपने बेबी को बर्थ देना भी उसकी एक ड्यूटी है, उसकी रिस्पॉन्सिबिलिटी है। तो बेबी को कैरी करके काम करने के लिए आती है, उसके बाद बेबी डिलीवर करने के बाद वो अपने बच्चे को उठाकर हाथ में लाती है, तो वो चीज़ उसके लिए एक डिफ़िकल्टी होगी। और वैसे भी हमारा जो कॉन्स्टिट्यूशन में आर्टिकल 39 है वो ये कहता है कि आदमियों को और औरतों को इक्वल और एडिक्वेट तरीके से ज़िंदगी जीने का अधिकार है, ये राइट्स उन्हें देने चाहिए, हमारे डायरेक्टिव प्रिंसिपल्स में कहा गया है। तो इसी के साथ ये बात ध्यान में रखी गई कि औरतों को मैटरनिटी बेनिफिट दिया जाएगा। जब भी कोई औरत किसी जगह पर काम कर रही है, अगर वो वहाँ पर प्रेग्नेंट होती है उस समय, तो कम से कम उसकी प्रेगनेंसी से पहले जो एक्सपेक्टेड डिलीवरी डेट है उससे पहले आठ हफ्ते की छुट्टी उसे दी जाएगी, एट वीक्स की उसको छुट्टी दी जाएगी, जो वो एक बेनिफिशियल छुट्टी है उसके लिए, उसके उसके पैसे नहीं काटे जाएंगे, तो वो उसको दी जाएगी। उसी के साथ साथ जब वो बेबी को डिलीवर कर देगी, जब उसकी डिलीवरी हो जाएगी, तो डिलीवरी के बाद के कम से कम अट्ठारह हफ्ते उसको दिए जाएंगे कि आप संभालिए, आप अपनी एक स्टेबल पोजीशन में आइए और उसके बाद अगर आपको ठीक लगता है तो आप आके अपने काम कीजिए। इतना एम्प्लॉयर्स का बनता है, ये इनिशिएटिव हमारी गवर्नमेंट ने लिया और बोला कि कहीं ऐसा ना हो कि औरतों को ये लगे कि हमारी ये ड्यूटी है और इस ड्यूटी की वजह से हम काम कर ही नहीं पाएंगे और ये एक अड़चन बन जाए औरतों को सोसाइटी में आगे लाने के लिए। तो इसीलिए एम्प्लॉयमेंट सर्विसेज को यहाँ पे रेगुलेट किया गया, मैटरनिटी बेनिफिट औरतों को यहाँ पर प्रोवाइड किए गए और औरतों को आगे बढ़ने के लिए मैंडेटरी प्रोविज़न बना दिया कि जहाँ पर भी लेडी काम कर रही है एम्प्लॉयमेंट वाली जगह पर एम्प्लॉयर्स को उन्हें मैटरनिटी बेनिफिट्स देने ही होंगे।
तो यहाँ तक हमने बात करी लेबर लॉ में कवर होने वाले कुछ मेजर एक्ट्स के बारे में। तो I hope आपको ये जानकारी अच्छी लगी होगी और सारे पॉइंट्स जो मैंने बताए हैं वो क्लियर होंगे। इन केस आपको कोई डाउट होता है तो कमेंट सेक्शन में आइए और मेरे साथ डिस्कस कीजिए। तब तक के लिए आप बने रहिए हमारे चैनल पे। चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और अपने सजेशंस और क्वेरीज के साथ कमेंट सेक्शन में आइए। Thank you for watching friends.